दोस्तो नमस्कार, फॉक्स पैगन ने अपनी T7 Multi-Band के टीजर पिक्चर्ज को पेश कर दिया है अगले महिने तक फॉक्स पैगन की T7 Multi-Band ग्लोबल मार्केट में डेब्यू करने वाली है फॉक्स पैगन की T7 Multi-Band MQV आर्खिटेक्चर पर अधारित है जो की बहुत सारे ने शानदार फीचर्ज इंटीर, एकस्टीर, सेफटी और इंजन में आपको आफर करने वाली है इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ खास फीचर्ज के बारे में जो आपको अगले महीने ग्लोबल मारकेट में डेब्यू करने वाली फॉक्स पैगन की T7 Multi-Band में देखने को मिलेंगे तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को फॉक्स पैगन की T7 Multi-Band आपको पेट्रॉल इंजिन, डीजल इंजिन और हाइबिर्ड इंजिन की आप्शन में आफर की जाएगी इसमें आपको मैनूल और आटोमेटिक की गेरबॉक्स आप्शन देखने को मिलेगी फ्रंट बिल्ट राइब और आल बिल्ट राइब की आप्शन भी T7 Multi-Band आफर करने वाली है अगर एक्स्टीजर की बात करें तो जैसा कि हमने आपको बताया फॉक्स वैगन T7 Multi-Band MQV आर्किटेक्चर पर अधायत होगी इसके एक्स्टीजर में फॉक्स वैगन की बैजिंग के साथ नहीं और अट्रेक्टिव फ्रंट ग्रिल्ट, नएं प्रोजेक्टर हैड लैंप, SUV स्किड प्लेट फ्रंट में और रेर में स्लाइडिंग डोर्स की आप्शन, ड्यूल टोन और मॉन टोन कदर्स की आप्शन, R17 और R18 निंच की अलवाइबिल्स की आप्शन, जैसे फीचर्स T7 Multi-Band के एक्स्टीजर में आपको मिलेंगे अगर इंटीजर की बात करें तो T7 का इंटीजर भी बहुत ज़्यादा प्रीमियम होगा जो की 3 रो शिटिंग और 4 रो शिटिंग लियाउट की आप्शन में आएगा इंटीजर में आपको soft touch dashboard के साथ 10 इंच के करिफ टाच्च्क्रीन infotainment display, 10 इंच के करिफ फुरी digital instrumental cluster, dual panel sunroof, ambient lightning mode, wireless mobile phone charging हर एक रो में आपको AC vents और USB charging की आप्शन जैसे शानदार और नए फीचर्स T7 Multi-Band के इंटीजर में आपको मिलेंगे सेफटी के लिए भी T7 Multi-Band में high stand still body, all airbags, multi-angle blue reverse parking camera, cruise control, anti-theft alarm system, paddistan detection, active emergency brake जैसे शानदा सेफटी के फीचर्स देखने को मिलेंगे ग्लोबल मारकेट में डेब्यू करने बाली फॉक्स बैगन की T7 Multi-Band इंटरनेशन मारकेट में इस साल के अन तक launch हो सकती है आप हमें बताएं कि आपको फॉक्स बैगन की T7 Multi-Band कैसे लगी धरनेवाद